नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Hp LT Commission 2021 और साथ ही साथ Lt TET, इन सब की तैयारियां हम आजकल करवा रहे हैं जो हमारी टीचमिंट ऐप पे हो रही हैं और वहां पर हमारी जो लाइव क्लासेस हैं वो लगातार होती हैं। तो अगर आप उन लाइव क्लासेस को अटेंड करना चाहते हैं तो आप उनको भी अटेंड कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप हमारे अब तक के जितने भी लेक्चर्स हो गए हैं, हमारा जो कंप्लीट course है फोर मंथ का Lt TET का, जिसमें हम लिटरेचर और दूसरा आपका जो ग्रामर है उनको कवर कर रहे हैं, और साथ ही साथ वहाँ पर आपको जो मॉक टेस्ट हैं वो भी मिल जाएंगे और यहाँ पर पीडीएफ भी हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं जो हमारी पीपीटी की है उसकी। तो अगर आप उनको खरीदना चाहते हैं, पीवाईक्यू वहाँ पर रखे गए हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए Whatsapp no के साथ हमारे साथ संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ Lt TET के लिए भी ठीक हमने दो मंथ का course रखा है जिसको आप बाय कर सकते हैं, उसमें भी सेम चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो आज हम इसमें, इससे पहले देखिए हमने Lt Commission के लिए इस तरीके का एक और वीडियो बनाया था। हालांकि Lt Commission के नाम से हमारी एक प्लेलिस्ट भी बनी है जिसमें लास्ट ईयर को जो Lt Commission हुआ था जिसके रिगार्डिंग हमने कुछ एक लेक्चर्स तैयार किए थे। तो अगर आप Lt Commission की तैयारियां कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश की या फिर दूसरे स्टेट का भी, अगर आप हिंदी से रिलेटेड कोई भी परीक्षा देने चाह रहे हैं तो ये वाले लेक्चर्स आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। इसमें हमने बेहतर से बेहतर कंटेंट देने की कोशिश की है और आप देखेंगे कि इसी लेवल के जो क्वेश्चन हैं वो आपको Lt Commission या Lt TET की परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो कुछ एक चुनिंदा क्वेश्चंस मैंने आपके लिए रखे हैं और इसमें हमने मेनली जो आपका रीतिकाल और भक्तिकालीन जो गौण काव्य है उससे रिलेटेड हमने इससे पहले कुछ एक मॉक टेस्ट एक करवा दिया था। हालांकि पीवाईक्यू भी हमने डिस्कस किए हुए हैं, कुछ एक प्रश्न उसके भी रखे थे और वो वाली पीवाईक्यू सीरीज जो है वो हम उसको कंटिन्यू नहीं कर पाए। मैं भविष्य में कोशिश करूंगा कि आपको जैसे जैसे एग्जाम आपका नज़दीक आता जाएगा आपके लिए साथ जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को भी डिस्कस किया जाए, क्योंकि उससे भी बहुत ज़्यादा हेल्प हमें हो जाती है। तो आज मेनली हम इसका जो सेकंड पार्ट लेके आए हैं, फर्स्ट पार्ट में हमने 15 क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए थे। तो अगर आप में से किसी ने वो नहीं देखे हैं तो आप हमारा जो फर्स्ट पार्ट है इसका उसको ज़रूर देखिए। इससे पहले वो भी जिसमें हमने 15 क्वेश्चंस रखे थे उनको पूरा व्याख्या के साथ रखा था। आप ये नहीं कह सकते कि वहाँ पर सिर्फ 15 ही क्वेश्चन हुए हैं, उससे आपके लगभग 50 क्वेश्चंस के आसपास हमने क्लियर करवा दे करवा दिए थे। तो ये चीज़ थी दोस्तों। अगर आप चाहते हैं हमारे course को खरीदना तो आप उसको बाय कर सकते हैं, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके हमारे साथ सीधे कॉन्टैक्ट करना है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं आज का जो अगला प्रश्न है वो है रामकुमार वर्मा ने उत्तर मध्यकाल के लिए क्या नाम सुझाया। तो देखिए इस तरीके का जो प्रश्न पूछा जाता है ये आपको टेट में भी दिखेगा और कमीशन में भी दिखेगा। आप पीवाईक्यू देख लीजिए, आपको साहित्य इतिहास नामकरण से रिलेटेड प्रश्न जरूर पूछा जाता है। साहित्य इतिहास ग्रंथ किस किस ने लिखे, किस शीर्षक से लिखे, ये प्रश्न आपको डेफिनेटली पूछा जाता है। तो बिल्कुल नॉर्मल से और कॉमन से क्वेश्चन वहां पर आपको रखे जाते हैं। तो यहाँ पर उत्तर मध्यकाल यानी आपका जो भक्ति काल है उसके लिए किसने, सॉरी आपका रीतिकाल है उत्तर मध्यकाल, ठीक है, उसके लिए किसने आपका नाम सुझाया है? रामकुमार वर्मा ने। रामकुमार वर्मा के अनुसार जो रीतिकाल है उसके लिए क्या नाम उन्होंने सुझाया था? तो यहाँ पर देखिए रामकुमार वर्मा ने जो नाम दिया था वो था कलाकाल। इसके अलावा आप याद रखेंगे कि कलाकाल जो नामकरण दिया कि किसने दिया था, भगीरथ मिश्र ने दिया और रमाशंकर शुक्ल रसाल, ये दो नाम हुए हैं, रमाशंकर शुक्ल रसाल आर एस आर, है ना। तो इन्होंने भी क्या दिया, इन्होंने भी यही नाम दिया कलाकाल, और साथ ही साथ भगीरथ मिश्र, ठीक है, तो ये भी इनको यही नाम देते हैं रीतिकाल को। नामकरण से रिलेटेड देखिए आपका जो आदिकाल है, दूसरा आपका जो रीतिकाल है, बहुत ज़्यादा विवादास्पद नाम रहे हैं, है ना। अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग नामकरण करने की कोशिश की है। रीतिकाल की अपेक्षा भक्तिकाल जो है बहुत कम है, उस पर कोई विवाद नहीं रहा। सर्वमान्य मत यही रहा कि भक्तिकाल जो है सबने एक मत होकर उसको नाम दिया है। और सबसे पहले भक्तिकाल को भक्तिकाल किसने कहा, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा था। इस चीज़ को भी आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। और सबसे ज़्यादा अगर आपको पूछा जाए कि विवादास्पद नामकरण की दृष्टि से कोई काल रहा है तो वो आपका आदिकाल रहा है। ये चीज़ भी आपने थोड़ी सी ध्यान रखनी है। तो रीतिकाल, रीतिकाल नाम दिया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, ठीक है। अगर यहाँ पर श्रृंगार काल की बात की जाए तो ये नाम दिया है विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र श्रृंगार काल इसको नाम देते हैं। ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है श्रृंगार काल। और दूसरा चीज यहाँ पर आता है देखिए अलंकृत काल, तो अलंकृत काल कहा मिश्र बंधुओं ने। एक चीज आपने ध्यान रखना है यहाँ पर जो ये सुझाया शब्द है, अगर आपको प्रश्न इस तरीके से पूछा जाए रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम किसने सुझाया, तो सुझाया है ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, है ना। अगर इसको यूं कहा जाए आपको कि रीतिकाल नाम किसने दिया, तो ये शुक्ल ने ही दिया है, श्रृंगार काल नाम उन्होंने सुझाया है। अगर दिया पूछा जाए कि श्रृंगार काल नाम किसने दिया, तब हो जाएगा किसका, तब विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के द्वारा दिया गया है, सुझाया गया है शुक्ल के द्वारा। तो ये चीज़ भी आपने थोड़ी सी इसमें याद रख लेनी है, ये प्रश्न भी आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, रीति शब्द का सही अर्थ क्या है। तो ये भी कॉमन सा क्वेश्चन है, बार बार आप देखते हैं कि रीति के बारे में पूछा जाता रहता है, है ना। या फिर कोई भी चीज़ ऐसी है, चाहे आप देखेंगे कि आलवारों का मतलब पूछते हैं, उसका क्या मतलब है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी याद रखनी है कि रीति शब्द का सही अर्थ क्या है। यहाँ पर एक चीज़ आप देखेंगे, जितनी भी चीज़ें हैं ये सारी की सारी आप रीति काव्य में देखते हैं। अलंकारिक रचना देखते हैं आपकी, हाँ डेफिनेटली उसमें अलंकारिकता रही है ना, तभी तो वहाँ पर अलंकारवादी आचार्य रहे, तभी तो आप वहाँ देखेंगे अलंकार निरूपक ग्रंथ रहे, है ना। तो ये चीज़ तो है उसमें, लेकिन आपको क्या करना है, आपको बिल्कुल सटीक सा उत्तर इसका देना है। दूसरी चीज़ है देखिए स्वच्छंदतावादी रचना, तो स्वच्छंद स्वच्छंदतावादी तो रही रही, जो रीति मुक्त काव्यधारा रही उसको हम स्वच्छंदतावादी भी कहते हैं।
रीतिकाल में, है ना। तो स्वच्छंदतावाद भी उसमें रहा। श्रृंगारिक रचना, ये तो हम सब जानते हैं कि सबसे सर्वप्रमुख विशेषता रीतिकाल की यही तो मानी जाती है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके आधार पर रीतिकाल का जो नामकरण पड़ा वो था काव्यांग निरूपण। मतलब काव्य के अंगों को निरूपित करना मुख्य उद्देश्य रहा आपके रीतिकालीन कवियों का, खासकर रीतिबद्ध कवियों का, जिन्होंने लक्षण ग्रंथों की रचना की थी। लक्षण ग्रंथ मतलब क्या? जो आपके काव्य के अंग हैं उन सब अंगों को इन्होंने निरूपित करने की कोशिश की थी। तभी तो आप देखते हैं कि जो भी आपके ये रीतिबद्ध कवि रहे उन्होंने क्या काम किया, अपने आश्रयदाताओं को क्या किया, उन्होंने जो शास्त्रीय ज्ञान था या फिर आपको काव्यशास्त्रीय जो ज्ञान देना था वो उन्होंने प्रमुखता से रखा और इसी के चलते उन्होंने लक्षण ग्रंथों की रचना की। लक्षण मतलब काव्य के जो लक्षण हैं, है ना, चाहे वो रस, अलंकार वगैरह वगैरह काव्य के जो अंग हैं, है ना, उन चीज़ों के ऊपर उन्होंने ज़्यादा अपने विचार रखे। और सबसे पहले काव्यशास्त्री आचार्य कौन हुए, ये हमने पीछे वाले जो इससे पहले हमारा एक लेक्चर हो गया है उसमें डिस्कस कर लिया था, है ना। तो यही चीज़ यहाँ पर सबसे ज़्यादा सही सटीक बैठती है कि काव्य के अंगों का निरूपण करना यहाँ इस युग के कवियों का विशेष ये रहा, बल इस ओर रहा और इसीलिए इसको हम काव्यांग निरूपण मानते हैं। और इसी परिपाटी में मतलब काव्य के अंगों को निरूपण करने वाली जो परिपाटी थी जिसको रीति नाम दिया गया बाद के आचार्यों ने, है ना, तो ये आपने याद रख लेना है। रीति का मतलब काव्यांग निरूपण है। और काव्य के अंगों के आधार पर कवियों का अलग अलग तरीके से बंटवारा किसने किया, ये डॉक्टर नगेंद्र ने किया था। और डॉक्टर नगेंद्र की सब प्रमुख सबसे प्रमुख जो कृति मानी जाती है रीतिकाल के संदर्भ में, रीति काव्य की भूमिका शीर्षक से उन्होंने एक ग्रंथ लिखा था। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ से मैं समझता हूँ आपके बहुत सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रीतिबद्ध कवि कौन है। तो एक चीज़ आपने जरूर याद रखी होगी, इस तरीके का प्रश्न भी आपको प्रीवियस ईयर पेपर में, चाहे वो टेट की परीक्षा हो चाहे वो आपकी कमीशन की परीक्षा हो, दोनों परीक्षाओं में आपको इस तरीके का प्रश्न डेफिनेटली पूछा जाता है। रीतिबद्ध का ही नहीं बल्कि अगर आप देखेंगे, अगर आप नाटक के बारे में पढ़ रहे हैं तो आपको पूछा जाएगा कि प्रसादोत्तर नाटककार कौन है, अब प्रसाद पूर्व युग का नाटककार कौन है। इस तरीके से भी आप देखते हैं कि प्रश्न पूछे जाते हैं। समकालीन नाटककार कौन है, वैसा प्रश्न भी पूछा जाएगा। उपन्यासों से रिलेटेड प्रश्न भी पूछा जाएगा। तो एक चीज़ आप जरूर याद इंश्योर कर लीजिए कि आपको इस तरीके का प्रश्न डेफिनेटली पूछा जाने वाला है पेपर में कि कौन सा किस युग का, चाहे वो उपन्यासकार है, चाहे वो कहानीकार है, चाहे नाटककार है। और इन चीज़ों को दोस्तों कंप्लीट हमने अपने कोर्स के अंदर बताया है और बिल्कुल इनको अलग-अलग करके सिलसिलेवार तरीके से बताया है कि कौन किस युग में आता है और किसकी कितनी ज़्यादा अहमियत उस युग में रही है। तो एक बार फिर से मैं आपको दिला दूं याद कि अगर आप बाय करना चाह रहे हैं हमारे कोर्स को तो आप कर सकते हैं और बिल्कुल आ, बिल्कुल कम प्राइस में, जिसको आप यूँ कहें कि नाम मात्र बिल्कुल, है ना, तो आप उसको खरीद सकते हैं और आपको कभी भी ये रेगरेट नहीं रहेगा कि आपने लिटरेचर के लिए एल टी टेट और कमीशन के लिए कोई गलत जगह चूज़ की है। बिल्कुल सही दिशा की ओर आप अग्रसर हैं। तो रीतिबद्ध कवि यहाँ पर कौन रहे, देखिए रीतिबद्ध। तो यहाँ पर अगर हम बिहारी से स्टार्टिंग करें तो बिहारी क्या है आपके? रीति सिद्ध कवि हैं, है ना। सबसे प्रमुख कवि रीति सिद्ध कवियों में यही माना जाता है। और जब भी हम रीतिकाल के बारे में पढ़ाते हैं या बताते हैं किसी को, तो मैं तो यही कहता हूं कि आप रीति सिद्ध से शुरुआत कीजिए याद रखने के लिए। सिंपली रीति सिद्ध में एक ही महत्वपूर्ण नाम आता है जो आपके बिहारी हैं। जब आप रीति मुक्त में जाते हैं तो वहाँ पर तीन चार कवियों को आपको याद रखना है, बिहारी के अलावा सॉरी आपको जो घनानंद, बोधा, ठाकुर, आलम इत्यादि, तो ये चार महत्वपूर्ण वहाँ पर आपको याद रखने हैं, ठीक है। इसके अलावा जो बचते हैं उनको आप जो प्रमुख प्रमुख कवि हैं उनको आप कहाँ पर डाल दिए दीजिए, रीतिबद्ध में डाल दीजिए। तो सिंपल सा तरीका है रीति सिद्ध, रीतिबद्ध और रीति मुक्त कवियों को याद रखने की, ठीक है। तो यहाँ पर बिहारी हो गया आपके रीति सिद्ध। सेनापति, तो सेनापति किस में आ गए आपके, देखिए या वैसे तो आपके सेनापति आते हैं राम काव्यधारा के अंतर्गत, इनकी जो कवित रत्नाकर एक महत्वपूर्ण रचना है राम काव्य के जीवन पर आधारित, लेकिन यहाँ पर इनका भी जिक्र कहाँ पर आता है, रीति सिद्ध काव्यधारा के अंतर्गत आता है, तो इसलिए आप इनको भी इसी में रखेंगे। फिर आता है घनानंद, तो इनको हम सब लोग जानते ही हैं कि घनानंद जो है रीति मुक्त काव्यधारा के श्रेष्ठ कवियों में रहे हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन था ये, चिंतामणि त्रिपाठी, और इन्हीं चिंतामणि त्रिपाठी से आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या मानते हैं कि हिंदी साहित्य का आविर्भाव इन्हीं से, साहित्य का नहीं सॉरी रीतिकाल का जो अखंड परंपरा का प्रवर्तन किससे हुआ है, वो चिंतामणि त्रिपाठी से ही हुआ है। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। इसलिए जो सबसे पहले आते हैं चिंतामणि त्रिपाठी, ये रीतिबद्ध काव्यधारा के अंतर्गत आने वाले प्रमुख कवियों में से माने जाते हैं, जिनकी श्रेष्ठ रचना रही कविकुल कल्पतरु, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। और चिंतामणि त्रिपाठी कैसे कवि रहे हैं आपके, देखिए ये रहे हैं आपके जो सर्वांग निरूपक कवियों में, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखना है इनके बारे में। बहुत सिंपल है इन कवियों को समझना, खासकर रीतिकाल के कवियों को आपके आपने देखा होगा बहुत बार पूछा गया है कि कौन किस धारा का कवि है, रीति सिद्ध, रीतिबद्ध और रीति मुक्त का, तो आप इनको इजीली अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला प्रश्न, हिंदी के प्रथम सर्वांग निरूपक आचार्य कौन है? देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। आप देखेंगे जितने भी आपके रीतिकाल के कवि रहे हैं, मतलब रीतिबद्ध काव्यधारा के, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो आपके संस्कृत के आचार्य रहे हैं, जो काव्यशास्त्र के आचार्य रहे हैं, है ना, चाहे आपका भरत मुनि हो, भामा हो, दंडी हो, उद्भट हो, भानुदत्त हो, जिन्होंने रसमंजरी लिखी थी, बहुत सारे लोगों ने उसका अनुसरण किया है अपने काव्य में, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने उन्हीं जो संस्कृत के आचार्य कवि रहे उनका अनुसरण किया है और हिंदी में इन्होंने क्या किया, वैसे ही काव्यशास्त्र के ऊपर लिखने की कोशिश की है हिंदी में, है ना। तो इसमें से सबसे जो प्रमुख नाम आता है वो किसका नाम आता है, वो आता है आचार्य केशवदास जी का, ठीक है। तो सर्वांग निरूपक प्रथम आचार्य कवि रहे हिंदी में, वो रहे केशवदास। और केशवदास को क्या माना जाता है, रचना काल की समृद्धि की दृष्टि से इनको रीतिकाल का प्रवर्तक माना जाता है। हालांकि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं उन्होंने इसको किसके अंतर्गत रखा है, जो आपके भक्तिकालीन फुटकल कवि थे उसकी श्रेणी में इन्होंने इनको रखा है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपने इनके बारे में याद रखनी है। और राम काव्य धारा से संबंधित इनकी जो महत्वपूर्ण कृति है वो है रामचंद्रिका, और इसके बारे में भी हमने पीछे वाले लेक्चर में डिस्कस कर लिया था कि इनके रीति निरूपक ग्रंथ कौन है, इनके प्रबंध काव्य कौन से हैं, और रामचंद्रिका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिसको छंदों का अजायब घर कहा है। ये आप मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर कह सकते हैं कि किसने ये बात, सॉरी कमेंट सेक्शन में जाकर इसको आप बता सकते हैं कि किसने इसकी रचना को कहा था छंदों का अजायब घर, और किसने कहा था फुटकल कविताओं का संग्रह। तो ये चीज़ भी आप इनके बारे में मुझे बता सकते हैं। यहाँ पर जो सबसे पहले देखिए चिंतामणि त्रिपाठी, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। कृपाराम ये रहे आपके रीति निरूपक, मतलब सबसे पहले कवि इनको वैसे माना जाता है रीति काल के कालक्रम की दृष्टि से, लेकिन सर्वमान्य जो मत आएगा वो रामचंद्र शुक्ल के साथ ही जाएगा, तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखना है। और केशव दास के बारे में भी बहुत सारे लोग मानते हैं कि वो रीतिकाल के प्रवर्तक रहे हैं। तो ये हमेशा कैसे पूछा जाता है, अलग अलग तरीके से पूछा जाता है। अगर कालक्रम की दृष्टि से पूछा जाए तो कृपाराम की 1541 में हित तरंगिणी एक रचना आती है, जो सतसई परंपरा की हिंदी में रचित पहली रचना मानी जाती है, तो उसको भी आपने याद रख लेना है कृपाराम के बारे में। तो ये चीज़ है कि कालक्रम की दृष्टि से कृपाराम को अगर रचनाकार की समृद्धि की दृष्टि से देखा जाए तब फिर आपका आचार्य केशवदास जी आ जाएंगे रीतिकाल के प्रवर्तक, है ना। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। और भूषण आपके रीतिकालीन जो कैसे कवि रहे, राष्ट्रीय कवि माने जाते हैं भूषण, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है और भूषण से रिलेटेड प्रश्न हमने आगे रखे हुए हैं। तो आई आई होप कि आप लोगों को एंजॉय कर रहे होंगे आप हमारी इस प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ को, जिसमें हमने लगभग तीन चार क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है और लगभग इन चार क्वेश्चन से ही हमने लगभग अपने बीस से पच्चीस तक क्वेश्चन अभी तक जो है क्लियर कर लिए हैं। तो ये चीज़ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला अगला प्रश्न है, देखिए सर्वांग निरूपक ग्रंथ कौन सा है। तो ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे कि इस तरीके के प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन किस धारा का है, तो ये प्रश्न भी बन सकता है कि किस व्यक्ति ने या किस कवि ने काव्य के किस अंग को ज़्यादा निरूपित किया है, तो काव्यांग निरूपण का मतलब वही है। एक चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी कि काव्यांग निरूपण के आधार पर कवियों का जो वर्गीकरण किया है ये किसने किया है, डॉक्टर नगेंद्र ने किया है। तो ये चीज़ याद रखिए आप, और इन चीज़ों को हमने अच्छे तरीके से बताया हुआ है, है ना। तो ये चीज़ भी है। सर्वांग निरूपक ग्रंथ इसमें से देखिए कवित रत्नाकर किसका था, कवित रत्नाकर रहा आपका सेनापति का। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि राम काव्य धारा से संबंधित था, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा। तो एक चीज़ आपने ध्यान रखना है कि आपको जब भी आप कहीं पर फंसने लग जाएं या आपको ऐसा लग रहा है कि मुझसे ये क्वेश्चन शायद होगा या नहीं होगा, एलिमिनेट कीजिए वहाँ पर क्वेश्चंस को, उनको बाहर निकालिए जो आपको लगता है कि वो जो सांचे में ठीक नहीं बैठ रहा है। तो राम काव्य की बात कर रहा है तो काव्य के अंगों की तो वहाँ पर बात होगी ही नहीं, सिंपली बात यह है, तो इसलिए ये वाला तो नहीं होगा। बिहारी सतसई आप सब लोग जानते हैं, बिहारी सतसई कैसा है, श्रृंगारिक रचना है, मुक्तक काव्य है, तो वहाँ पर भी आप ये मान के चलिए कि इसकी बात नहीं होगी काव्य के अंगों की। फिर बचता है आपके पास रत्न हजारा, तो रत्न हजारा भी इनकी रचना नहीं है, पृथ्वी सिंह की ये रचना है, ठीक है।
तो ये भी नहीं होगा। काव्य रसायन, जो काव्य रसायन है देखिए ये है देव कवि की रचना। देव रहे आपके रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि और रीतिबद्ध काव्यधारा के कवियों ने ही सबसे ज्यादा लक्षण ग्रंथ लिखे हैं, जिन्होंने काव्य के अंगों को निरूपित करने की बात कही है। इस रचना को शब्द रसायन के नाम से भी जाना जाता है। ये चीज़ भी आप याद रखना, शब्द रसायन है ना, इंपॉर्टेंट है ये वाली रचना, काव्य रसायन या शब्द रसायन। और इसी में इन्होंने काव्यांग निरूपण की बात कही है, जहां पर इन्होंने ये बात कही थी देखिए कि अभिधा उत्तम काव्य है मध्य लक्षणा लीन। ये वाली पंक्ति बहुत बार पूछी जाती है देव से, तो इस रचना को आप याद रख लीजिए। और ये जो इनका काव्य रसायन रचना है देखिए, यही इनका सर्वांग निरूपक ग्रंथ है, जिसमें इन्होंने काव्य के हर एक अंगों को, चाहे वो आपका रस हो, चाहे अलंकार हो, चाहे आपका कुछ और चीज़ हो, है ना, इनको इन्होंने इसमें प्रतिपादित करने की कोशिश की है। इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, सर्वांग निरूपक ग्रंथ कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका काव्य रसायन। आई होप ये वाला क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा कि इस तरीके से आपको काव्य के अंगों के निरूपण की बात भी पता होनी चाहिए कि कौन सा काव्य कैसा रचा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस भक्तिकालीन कवि की भाषा पर तुलसी का सा ही अधिकार था? ये शुक्ल जी के अनुसार पूछा गया प्रश्न है। देखिए किस भक्तिकालीन कवि की भाषा में तुलसी का सा ही अधिकार था, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा डीप पढ़ने की जरूरत है। आप ये भी मान के नहीं जा सकते कि बिल्कुल इजी क्वेश्चन रहेगा। Lt Commission की परीक्षा है जो आपको ताउम्र भोजन करवाएगी, है ना, आपका निर्वहन करेगी, आपकी आजीविका का रोजी रोटी का साधन बनेगा, तो इतना भी आसान आपको पेपर नहीं पूछा जाएगा। ये चीज़ भी आप अपने जहन में ज़रूर रखें। तो थोड़ा सा डीप भी आपको जाके पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो मैंने आपको आपके लिए एक वीडियो और बनाया था कि कि आपके पास आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बुक होनी चाहिए, जो किताबों से रिलेटेड हमारा एक महत्वपूर्ण लेक्चर है, आप उसको भी देख सकते हैं। अगर किसी ने अभी तक वो वाला भी नहीं देखा है तो वो भी हमने डिस्क्रिप्शन में जो आपका लिंक होगा उसमें मैं दे दूंगा। साथ ही साथ हमारी जो Lt Commission के नाम से प्लेलिस्ट बनी है उसमें आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो तुलसी का सा अधिकार किसमें मानते थे? ये मानते थे रहीम में, कि इनकी जो भाषा थी तुलसी का सा ही अधिकार इसमें था। रसखान के बारे में इन्होंने क्या कहा? रसखान के बारे में इन्होंने कहा कि सबसे पहले कवित और सवैया शैली में सबसे पहले अगर किसी व्यक्ति ने लिखा है तो वो आपके कौन है? रसखान है। रसखान से पहले जो कृष्ण काव्य लिखा जाता था ज़्यादातर किस में लिखा जाता था? पदों में लिखा जाता था, पदावली में लिखा जाता था। आप देखते हैं सूरदास के पद, है ना, आप देखते हैं जो आपका पदावली लिखी उसने विद्यापति ने, ठीक है। आप देखते हैं कि मीरा के पद, तो मतलब पद परंपरा इनसे पहले ठीक थी कृष्ण के काव्य के साथ संबंधित। लेकिन रसखान ने सबसे पहले क्या किया, इन्होंने उस पद परंपरा को तोड़ा और कवित और सवैया शैली में लिखा। तो ये चीज़ शुक्ल ने इनके संदर्भ में कही है। सेनापति के संदर्भ में ये कहते हैं कि ऋतु वर्णन इनके जैसा किसी कवि ने नहीं किया है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है सेनापति के संदर्भ में कि ऋतु वर्णन या प्रकृति वर्णन सबसे ज़्यादा किसने किया है, सेनापति ने किया है भक्तिकालीन कवियों में। ये चीज़ याद रखना, भक्तिकालीन कवियों में इंपॉर्टेंट है।
और इसी तरीके से ऋतुबनन इनके समान, या ऋतुबनन में इनका जो चीज़ है वो बेजोड़ है। बेजोड़ शब्द अगर आएगा किसी चीज़ में तो वहाँ पर आपका द्विजदेव आ जाएगा, बेजोड़ और द्विजदेव, ये चीज़ आपने याद रखना है। केशवदास, केशवदास की इन्होंने संवाद योजना की प्रशंसा की है, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है केशवदास के संदर्भ में। हालांकि केशवदास को इन्होंने कठिन काव्य का प्रेत भी आ, कहा है, ठीक है, ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है केशवदास के बारे में। शुक्ल के ये महत्वपूर्ण कथन हैं, इनको आप जरूर पढ़ के जाइए। और संवाद योजना जो रामचंद्रिका की रही वो इन्होंने अच्छी मानी है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ये साबित हो सकते हैं जो भी मैंने आपको बताए हैं, देखिए, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है आपका, यहाँ पर है भगीरथ मिश्र ने रीतिकाल को क्या नाम दिया। अगर आपने फर्स्ट क्वेश्चन अच्छे तरीके से देखा होता, सुना होता, तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ईजी था, बहुत ही सिंपल था। तो इस क्वेश्चन को मैं आपके लिए छोड़ता हूं कि आपने पहले से कितना इसको याद रखा है, तो आप मुझे इसका उत्तर कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि इसको किसने क्या नाम दिया था भगीरथ मिश्र ने रीतिकाल को। चलिए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला प्रश्न है यहाँ पर, कौन सा कवि सर्वांग निरूपक है? सर्वांग निरूपक मतलब काव्य के हर एक अंगों का निरूपण किसने किया है। तो ये प्रश्न भी पहले वाले प्रश्नों में ही छुपा है, अगर वहां पर इसको आपने ढंग से देखा होता तो इस वाले प्रश्न का उत्तर भी आप इजीली दे सकते थे। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं, विकल्पों को देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले है देखिए पद्माकर। तो पद्माकर आपके रहे ज़्यादातर अलंकार निरूपक कवियों की श्रेणी में, या फिर आप इसको रस निरूपक की श्रेणी में भी इनको रखते हैं। सॉरी रस नहीं, अछंद, छंद और अलंकार निरूपण में इनको ज़्यादातर आप रखेंगे। फिर भूषण आता है, भूषण को भी आप अलंकारिक जो कवि रहे हैं उनकी श्रेणियों में रखेंगे, या अलंकार निरूपण इन्होंने ज़्यादा किया है। आप देखेंगे कि इनकी जितनी भी रचनाएं रही आपकी, चाहे शिवराज भूषण रही, शिवा बावनी रही या छत्रसाल दशक रही, इन्होंने अलंकारों का ज़बरदस्त उसमें प्रयोग किया हुआ है। तो ये भी आपके अलंकार निरूपक ग्रंथ रहे, ग्रंथकार रहे, ठीक है। फिर चिंतामणि जो आते हैं, ये आता है आपका जो सबसे पहला नाम है ना, जो रीतिकाल का प्रवर्तक जिसको माना है शुक्ल ने, ठीक है। तो ये हैं आपके सर्वांग निरूपक कवि या आचार्य आप इनको कह सकते हैं। महाराज जसवंत सिंह, ये भी आपके अलंकारवादी रही हैं, जिनका भाषा भूषण ग्रंथ सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, भाषा भूषण जसवंत सिंह का। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी, इसको भी आप याद रख लीजिए। यहाँ से इनकी रचनाएं भी आपको याद रखनी है और इनका रूप भी आपको याद रखना है कि कौन किस तरीके का आचार्य था या कवि था, ठीक है, ये चीज़ भी बनती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर अगला प्रश्न है देखिए, केशव ने किसका अनुकरण किया है? तो ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, है ना। तो यहाँ पर जो जितने भी आपके संस्कृत के आचार्य रहे, मेनली प्रमुख प्रमुख जो रहे हैं, है ना। और उन्हीं का अनुसरण आपको हिंदी के जो रीतिकालीन कवि रहे हैं उन्होंने अपने काव्य में किया है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने देखनी है, है ना। यहाँ पर केशव के बारे में पूछा है कि केशव का अनुसरण, केशव ने किसका अनुसरण किया है अपने काव्य के लिए। तो भामह, हम सब लोग जानते हैं भामह क्या थे, भामह अलंकारवादी आचार्य रहे हैं, तो ठीक है, भामह का इन्होंने अनुसरण किया है। दंडी, तो दंडी भी क्या रहे, अलंकारवादी रहे। भामह की काव्य अलंकार प्रसिद्ध रचना है, दंडी की काव्यादर्श है, ठीक है। और उद्भट, उद्भट का भी लगभग काव्य अलंकार इस तरीके की कुछ रचना है, उसको आपने देख लेना है कि कौन सी है, है ना। तो उद्भट भी अब आपके मेनली क्या हैं, ये भी आपके अलंकारवादी आचार्य ही रहे हैं। तो इन तीनों का ही इन्होंने क्या किया है, अनुसरण किया है अपने काव्य में। तो ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। और यहाँ से एक प्रश्न आपका ऑटोमेटिकली बन जाता है, वो ये है कि आपके जो आचार्य केशव हुए हैं वो किस तरीके के आचार्य हैं। तो केशव हुए हैं आपके देखिए अलंकारवादी आचार्य। ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिए कि केशव किस तरीके के आचार्य हैं, अलंकारवादी आचार्य हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, कौन से रीतिबद्ध कवि के साथ साथ अच्छे संगीतकार व सैनिक थे। एक चीज़ आपने हमेशा याद रखना, जो जो भी रीतिबद्ध काव्यधारा के अंतर्गत प्रमुख कवि हैं, जो जो भी रीतिकाल के जो दूसरी धाराएं हैं, चाहे रीति सिद्ध हो गई या फिर रीति मुक्त हो गई, उनके जो महत्वपूर्ण कवि हैं उनका सामान्य सा परिचय आपको डेफिनेटली पूछा जा सकता है। उनके जीवन से परिचित जो चीज़ें हैं उनके बारे में पूछा जाता है। खासकर आपने देखा होगा घनानंद के बारे में बहुत पूछा जाता है, आप भूषण के बारे में देखेंगे तो उनके बारे में पूछा जाता है, है ना। तो ये प्रश्न आपके लिए डेफिनेटली बनते हैं। बाकी यहाँ वाला जो प्रश्न है देखिए कि रीति सिद्ध, रीति जो बद्ध कवि हैं वो कवि होने के साथ साथ अच्छे संगीतकार भी रहे और सैनिक भी रहे। महाराज जसवंत सिंह ये तो राजा रहे, तो आप इसको निकाल दीजिए, सैनिक हो सकता है वो रहा हो, लेकिन ये राजा भी थे साथ में, तो ये चीज़ इसमें नहीं आएगी, ठीक है। भूषण, भूषण कवि तो रहे लेकिन सैनिक और संगीतकार ये नहीं थे, ठीक है। पद्माकर, पद्माकर के संदर्भ में भी यही चीज़ है। हालांकि पद्माकर जो है वीर रसात्मक लिखते थे, भूषण भी वीर रसात्मक लिखते थे, लेकिन अच्छे सैनिक और संगीतज्ञ जो थे वो थे आपके रसलीन। रसलीन का जो मूल नाम था सैयद गुलाम नबी, ये चीज़ भी आपने याद रखना है। अगर रसखान का पूछा जाए तो रसखान का मूल नाम क्या है, उनका वास्तविक नाम था सैयद इब्राहिम। तो ये दोनों कंफ्यूजिंग है थोड़े से, तो अगर आपको रसलीन पूछा जा रहा है तो सैयद गुलाम नबी, ये जवाब, ये नाम आपने याद रखना है। और ये क्या थे, अच्छे संगीतकार और सैनिक भी माने जाते हैं। तो ये चीज़ आपने इनके बारे में याद रखनी है। इनकी दो महत्वपूर्ण कृतियां हैं, एक है और अंग क्या थी, अंग दर्पण, और दूसरा रस प्रबोध। तो ये रचनाएं इनकी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इनसे रिलेटेड प्रश्न भी पूछा जाता है। और रसलीन की एक बहुत ही बेहतरीन पंक्ति है, अगर आप में से किसी को वो याद है तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं।
छब्बीसवां क्वेश्चन है, देखिए, काव्य निर्णय किसकी रचना है? तो रचना से रिलेटेड आपको बहुत बार परेशान किया जाता है, खासकर जो गौण कवि हुए हैं या फिर जो कम महत्वपूर्ण कवि हैं, है ना, या जिनसे रिलेटेड आपको कोई और एक्स्ट्रा चीज़ पूछने को नहीं बचती है, वहाँ से क्या कर देते हैं, सिंपली आपको कवि दे दिया जाएगा। और रीतिकाल में तो इतने सारे कवि रहे हैं, उनको आपको याद रखना मुश्किल है। तो इसलिए एक बार आप परीक्षा से पहले ज़रूर रीतिकालीन कवियों को पढ़ के जाइए। न सिर्फ रीतिकालीन, आप संत काव्यधारा के कवियों को पढ़िए, आप जो है सूफी कवियों को पढ़िए। सूफी कवियों के साथ साथ कृष्ण काव्य के अंतर्गत आने वाले जो प्रमुख संप्रदाय हैं उनके अंतर्गत जो जो कवि आते हैं उनकी पंक्तियों को भी पढ़ के जाइए, पंक्तियों को भी और साथ साथ उनकी रचनाओं को भी पढ़ के जाइए, क्योंकि वहाँ से प्रश्न बनता है। पंक्तियाँ तो नहीं हैं, जो रचनाएं हैं वो महत्वपूर्ण है। आपने देखा होगा लास्ट टाइम रघुनाथ अलंकार पूछ लिया था और बहुत सारे यूट्यूबर्स ने भी और जो जो लोग यूट्यूब में पढ़ाते, इवन हमने खुद भी Hindi sahitya warta चैनल भी एकदम से उस क्वेश्चन को जो है नहीं बता पाया था कि वो किसने लिखी थी। तो सेवादास की वो रचना थी और वो आपके रीतिबद्ध काव्यधारा के कवियों में आते हैं, ठीक है। तो इसलिए इस तरीके की जो रचनाएं हैं जो आपको टू द पॉइंट सीधी पूछी जाए, मतलब डायरेक्ट पूछी जाए, इनके लिए भी आपको तैयार रहना पड़ेगा, चाहे वो न सिर्फ रीतिकाल की हैं बल्कि हर एक काल विशेष की जो आपके कुछ एक कवि हैं उनको आपको ज़रूर देखना पड़ेगा। तो थोड़ा सा हार्ड काम है ये, देखिए ये हो सकता है मुश्किल होगा, लेकिन पढ़ना पड़ेगा क्योंकि तभी जो है जीवन भर कमा सकते हैं, खा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर काव्य निर्णय की अगर बात की गई है तो ये भिखारी दास की सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है और इनका सर्वांग निरूपक ग्रंथ है। मतलब इसमें भी इन्होंने क्या किया है, काव्य के हर एक अंगों को चर्चित किया, इनकी चर्चा की है इन्होंने, तो ये भी आपने ध्यान रखना है। मतीराम की जो श्रेष्ठ रचना रही देखिए ललित ललाम और रसराज, ये मतीराम की दो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। देव की हमने इससे पहले डिस्कस कर ली थी। जो सबसे इंपॉर्टेंट रचना है इनकी वो कौन सी है, वो है इनकी काव्य निर्णय या फिर जिसको कहा जाता है शब्द निर्णय, वो ये आपने याद रखनी है। रस पीयूष निधि सोमनाथ की ये वाली रचना है, तो इसको आपने ध्यान रखना है सोमनाथ। तो इनके नाम से ही आपने याद रखना है, सोम मतलब आप माने अमृत और रस पीयूष, पीयूष से मतलब है अमृत, तो मतलब जो कॉमन आता है वही इनकी रचना है रस पीयूष, रस पीयूष निधि। तो ये वाली रचना भी आपने याद रख लेनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, बिहारी को क्लासिक कवि किसने कहा था? बिहारी को क्लासिक कवि, देखिए जो भी आपके प्रमुख कवि हैं उनके बारे में प्रमुख विद्वान क्या कहते हैं, याद रखिए इस चीज़ को, ऐसा प्रश्न भी बनता है, है ना। बिहारी कैसे रहे, रीति सिद्ध रहे, ये तो हम चीज़ जानते ही हैं, लेकिन इसके अलावा और भी सारी चीज़ें बहुत हैं। बिहारी जो है दोहों का बादशाह है, बिहारी के काव्य को जो शक्कर की रोटी कहा जाता है, बिहारी को कुछ और चीज़ें कही जाती हैं, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेगी, है ना। तो यहाँ पर इनको क्लासिक कवि की जो संज्ञा दी है ये बच्चन सिंह ने दी है हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास में, तो ये चीज़ भी आपने याद रख लेनी है, क्लासिक कवि डॉक्टर बच्चन सिंह।
चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न नंबर अट्ठाईस है। देखिए, शेख रंगरेजिन से किसने विवाह किया था? आपने बहुत बार देखा होगा, आपके जो घनानंद हैं उनके बारे में बहुत बार पूछा जाता है, सुजान को पूछा जाता है कि सुजान किसकी प्रेमिका थी। आपको हो सकता है इसके बारे में ऐसा भी पूछा जाए कि जो आपके रीतिबद्ध रीति मुक्त को जो कवि रहे हैं, देखिए सारे के सारे ये रीति मुक्त हैं, इसको भी आप याद रख लीजिए। इनकी प्रेमिकाओं के बारे में आपको याद रखना है, मेनली किस किस की, बोधा की थी सुभान, ठीक है, ये भी पूछा जाता है। घनानंद की थी सुजान, है ना, ये भी आपको पूछा जाता है। आलम की थी शेख रंगरेजिन, जो आपके लिए यहाँ पर प्रश्न रखा गया है, यही इसका उत्तर होना था। द्विजदेव की प्रेमिका से रिलेटेड कोई प्रश्न नहीं बनता है। तो ये जो तीन कवि महत्वपूर्ण हुए हैं यहाँ पर, इनसे रिलेटेड या इनकी जो प्रेमिकाएं थी, और ये सारी की सारी क्या थी, गणिकाएं थी, वैश्याएं थी, है ना, इनसे ये प्रेम करते थे। और कई बार ऐसा भी बोला पूछा जाता है, ये वाला प्रश्न देखिए कि जो ये आलम थे ये ब्राह्मण तो थे, लेकिन प्रश्न इनसे ऐसा बनता है कि कौन सा रीति मुक्त कवि जो है वो जो आपकी मुसलमान लेडी थी, मतलब उनसे विवाह करके ये मुसलमान हो गए थे, तो ये आलम हो जाएगा। शेख रंगरेजिन से विवाह करने के पश्चात ये क्या हो गए थे, मुसलमान हो गए थे। तो ये चीज़ भी आपको पूछी जा सकती है, तो इसलिए आपने इनको भी याद रखना है। और आलम की सर्वप्रसिद्ध रचना आपकी जो सूफी काव्यधारा के अंतर्गत भी आती है, देखिए माधवानल काम कंदला, ये इनकी श्रेष्ठ कृति मानी जाती है। और इनके काव्य में प्रेम की पीर और इश्क का दर्द इनके एक एक वाक्य में पाया जाता है। ये बात किसने कही है इनके लिए, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कही है। तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा इनसे याद रख लीजिए। बाकियों के बारे में आपको पता होना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा बातें हैं जो आपको घनानंद के बारे में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, किसके आक्रमण के दौरान घनानंद की मृत्यु हुई? तो अभी के दो तीन क्वेश्चन आपने देखा होगा बिल्कुल जीवन से मतलब बिल्कुल पूछे गए हैं और ये पूछे ही जाते हैं। इससे पहले घनानंद के बारे में या तो ऐसा पूछा जाता है कि किस संप्रदाय में चले गए थे, है ना, अपना जब इनको निकाल दिया गया था, जो इनके वहाँ से दिल्ली के दरबार से जहाँ जहाँ पर ये रहते थे मोहम्मद शाह रंगीला के दरबार में मीर मुंशी, ठीक है, ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है कि किसके दरबार में थे, मोहम्मद शाह रंगीला के दरबार में, किस पद पर थे, मीर मुंशी के पद पर थे, है ना। जब वहाँ से निकाल दिए गए कि इन्होंने राजा की ओर पीठ कर ली थी, जो निकाल के इनको बाहर निकाल दिया गया था, तो ये कहाँ पर चले गए थे, वृंदावन चले गए थे। ये प्रश्न भी पूछा जाता है। वृंदावन में जाकर ये किस संप्रदाय में दीक्षित हुए थे, ये भी पूछा जाता है, है ना। तो वैष्णव संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे और ये वहाँ चले गए थे। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है इनके बारे में, ऐसे प्रश्न इनके बारे में पूछे जाते हैं। तो उसी दौरान वहाँ पर जो आक्रमण हुआ, नादिर शाह का आक्रमण हुआ था और नादिर शाह के आक्रमण के दौरान ही इनकी मृत्यु भी मानी जाती है। तो ये भी आपने याद रखना है, घनानंद के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ है। चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन हम देखते हैं।
अगला प्रश्न, प्रेम और यातना का कवि घनानंद को किसने कहा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए वैसे तो आपने देखा होगा प्रेम की पीर का कवि कहा जाता है, है ना। अगर प्रेम की पीर का महाकाव्य कहा जाए तो वो किसको कहा जाएगा? वो कहा जाएगा आपका जो पद्मावत है, जायसी की प्रसिद्ध रचना, उसके लिए कहा गया प्रेम की पीर का महाकाव्य। लेकिन अगर प्रेम की पीर का कवि तो वो है घनानंद। ये हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं। जो भी आपको प्रेमी दिखता है, अगर वो किसी के प्रेम में है, प्यार में है, है ना, तो हम उसको कहते हैं ये तो बड़ा घनानंद है जी, है ना, ठीक है। तो ये याद रखना आपने, प्रेम की पीर का कवि किसको कहा जाता है? घनानंद को ही कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर आगे लिखा है यातना का कवि, तो ये बात किसने कही थी? ये रामधारी सिंह दिनकर ने कही थी इनके बारे में कि ये क्या है, प्रेम और यातना के कवि हैं। और साथ ही साथ ये भी कहा जाता है कि किराए पर आंसू बहाने वाले कवियों में से एकमात्र ये ऐसा कवि था जो सच में ही अपनी ही पीड़ा में रो रहा था। तो ये चीज़ भी इनके बारे में इन्होंने ही कही है, ठीक है। और वासुदेव सिंह ने इनकी भाषा को भाषा को लेकर कहा है कि इनकी भाषा क्या है, सरल और चलती फिरती भाषा है, मतलब सामान्य भाषा है इनकी, ठीक है। तो ये चीज़ आपने इनके बारे में याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है ये चीज़ भी। और जो आपके शुक्ल हैं, इन्होंने इनको क्या कहा, साक्षात रसमूर्ति की संज्ञा इन्होंने इसको दी है। तो ये थे आज के पंद्रह प्रश्न। आई होप आपने इन पंद्रह प्रश्नों को प्रश्नों को बहुत ज़्यादा इंजॉय किया होगा और इन पंद्रह प्रश्नों से आपने लगभग सत्तर पचास के आसपास क्वेश्चन और ईजाद किए होंगे नए, अगर आपने अच्छे तरीके से इस लेक्चर को देखा होगा, सुना होगा। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो आप हर एक उस विद्यार्थी तक उसको शेयर कीजिए जो हिंदी से रिलेटेड किसी भी परीक्षा में बैठना चाह रहा है, उसके लिए ये लेक्चर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आप इन लेक्चर्स को अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। अच्छा लग रहा है तो दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और लाइक करना भी ना भूलें। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी।